हलो बच्चो स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल गॉड ग्लासेस पार गॉड ग्लासेस यारी मैस भी एंड मस्ती भी तो बच्चो फंक्शन चैप्टर चल रहा है अप्लाइट मैदेमेटिक्स क्लास 11 का अल्रेडी उसके दो पार हम कर चुके हैं जिसमें हमने डोमे और साथ एक चीज़ कहना चाहूँगा कि जो अप्लाइट मैदेमेटिक्स का कंटेंट है गॉड ग्लासेस पर कंप्लीट अवेलेबल है चाहें 11 की बात हो या 12 की बात हो आपको कंटेंट मिल रहा है तो अप्लाइट मैदेमेटिक्स के स्टूडेंट अगर आप हैं और आप दूसरों की जो क्वेरी है उनको रिजॉल कर सकते हैं तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया तो टेलिग्राम चैनल जोइन कीजी और जोइन करने पर जो भी इंप्लाइट इंप्लेशन है वो भी आपको मिलेगी प्लस आप एक दूसरे के साथ करनेट करके दूसरे की जो डॉट्स हैं वो भी आप क्लियर कर सकते हैं तो आज की जो वीडियो हम स्टार्ट करते हैं तो आज की वीडियो में बात करने वाले ग्राफ और रियल फांक्शन अब ग्राफ जब आप को वेसे नीट पढ़ती नहीं है हाँ अगर पर्टिकुलरल इसे आपको एक अच्छा आइडिया मिल जाता फंक्शन के बारे में कि फंक्शन का बीहिवियर किस तरीके से हैं फंक्शन की डॉमें क्या हो सकती है रेंज क्या हो सकती है क्योंकि अगर आप सिर्फ रठ के जाओगे तो आप भूल जाओगे कई बाट डॉमें क्या होता रे कैसे निकालेंगे और फंक्षन का जो behavior है उसका जो graphical presentation है वो किस तरीके से आप कर सकते हो यह सारी चीज़ समझेंगे बहुत important है functions को समझने के लिए कि function किस type के functions होते हैं और कैसे हम उनकी domain या range identify कर सकते हैं क्योंकि अगर आपको questions मालो आपको याद नहीं है कि किसी function की domain और range क्या है तो आपको graphical presentation याद होगी एक visualization आपके पास होगा तो आप उसको फटाफट निकाल सकते हो कि इसकी domain क्या है और range क्या है तो सबसे पहले हम start करते हैं यापर constant function से अब जैसा कि इसका नाम है कि constant function जब भी हम graphical representation करते हैं तो आपको एक तो function को represent करना है अब क्योंकि constant function है तो constant function को हम कैसे represent कर सकते हैं constant function को represent करने के लिए हम लिखते हैं यापर fx equals to c अब c गया है यापर where c is any constant C कोई भी एक constant value है अब दूसरी बात आती है कि इसका domain क्या होगा और इसकी range क्या होगी तो आप जिसे यहाँ पर देख रहे हो कि आप यहाँ पर x के जगे कोई भी value put करोगे कोई फरक नहीं पड़ेगा मतलब function पर कुछ ऐसा function नहीं बनेगा कि function invalid हो जाए तो आप कोई भी real number यहाँ पर put कर सकते हो तो function का जो domain है वो all real number आएगा अब लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हो यहाँ पर जो आप value put करने जा रहे हो domain का मतलब है कि आप x की value put करने जा रहे हो लेकिन यहाँ पर तो x है ही नहीं खाली c है तो जब x है ही नहीं वहाँ पर तो आप value put करोगी क्या put कर ही नहीं सकते मतलब यह हुआ कि जो answer आपका आएगा जैनि जो range आएगी उस पर कोई फरक नहीं पड़ेगा range आपकी हमेशा c ही रहेगी तो यहाँ पर समझने के लिए कि graphical presentation कैसे होगा मैं एक value लेता हूँ कोई constant value लेता हूँ fx की value ले लिए मानलो मैंने 2 अब यहाँ पर मैं x की value कुछ भी put करूँ जो fx आएगा उसका answer क्या आएगा 2 ही आएगा अगर मैं x की value 0 लेता हूँ fx की value आगी 2 यहाँ पर मानलो 2 ले लेते हैं अगर मैं x की जगे 1 put करूँगा तो भी fx की value तो 2 ही रहेगी उसमें तो कोई change हाई गए नहीं क्योंकि हमारा जो range है वो 2 ही रहेगा तो यहाँ पर मानलो मैंने 1 लेता हूँ value तो fx की value आएगी 2 अगर मैं value 2 लोगा तो भी fx 2 रहेगा value 3 लोगा तो भी fx 2 ही रहेगा यानि fx की value change नहीं होगी क्योंकि यहाँ पर x है यहाँ पर constant function है इसलिए जब आप इसका graphical presentation करोगे तो इसका graph इस तरीके से बनेगा इसके parallel line आजाएगी x axis के parallel line आएगी हमेशा अब यह depend करेगा कि लाइन कहां पर pass करेगी यहां करेगी function अब identity function identity का मतलब होता है same same एक जैसे बिल्कुल एक जैसे तो यहाँ पर भी बात वही है कि अगर आप fx की value लिखते हो x यानि जो value आप x की put करोगे वही value fx की आएगी तो इसमें क्या आएगा जो domain होगा कोई भी real number आप रख सकते हो कोई restriction नहीं है अब जो value आप put करोगे वही हमारा answer भी आएगा यानि जो range आएगी इसकी वह भी real number ही आएगी अब इसका graphical presentation कैसे होगा अगर कह रहा है कि x की value 1 है तो fx की value भी 1 है fx का मतलब y है ठीके axis में हम देखेंगे तो y है और x की value 2 put करोगे तो fx की value भी 2 3 put करोगे तो 3 minus 1 put करोगे तो minus 1 यानि इसकी जो graphical presentation हम देखेंगे तो यह इस तरीके से x axis को cross करते और origin को cross करते वह जाएगी और यहाँ पा जितने भी point आएगे वो सारे point आपस में equal होगे जैसे यह 1 है तो y भी 1 होगा 2 है तो y भी 2 होगा अगर minus में जाओगे तो दोनों में minus 1 आएगा तो इस तरह से आप बना सकते हो identity function का graph function लिखना जरूरी है domain range बताना जरूरी है graphical presentation अगर function को आपको explain करना पड़ता है graphically तो यह तीनों चीज़े आपकी जरूरी है उसके बाद next question पर जलते है function पर reciprocal function या फिर rational function तो इस function को आप किस तरह से denote कर सकते हो standard form ले रहे हैं वैसे तो function बहुत सारे हो सकते हैं एक standard form ले लिए हमने कि reciprocal function में x जो है denominator में आगा अब x denominator में अगर आ गया तो हमारे पास conditions यहाँ पर जाएगी domain आप सारे real number नहीं ले सकते हो आपको ऐसा कोई भी number नहीं लेना है जिससे आपका denominator 0 हो जाए तो यहाँ अगर x लिखा हुआ है तो इसका मतलब आप x की जगे पर 0 put नहीं कर सकते हैं तो आप बाकी सब real number put कर सकते हो except 0 0 के लाब आप कोई भी number यहाँ पर put कर दो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन जब range हम निकालेंगे अब range में भी आप क्योंकि 0 तो put करी नहीं सकते हो तो इसका answer कहीं से भी 0 के बराबर नहीं आएगा तो इसकी जो range आएगी range के अंदर भी all real number आ सकते हैं लेकिन 0 नहीं आ सकता इस particular function में अगर function यहाँ पर change होता है तो फिर उसमें आपको उसके हिसाब से थोड़ा change करना पड़ेगा लेकिन अगर हम standard function की बात करें तो आप इस तरह से अगर आप से पूछा जाता है reciprocal function या rational function तो इस तरीके से आप denote इसको कर सकते हैं अगर इसका graphical presentation देखेंगे तो यहाँ पर इसका जो ग्राफ है कुछ इस तरीके से move करेगा ठीक है जीरो नहीं होगा ना तो यहाँ जीरो के touch होगा ना यहाँ इसको touch होगा अगर negative value होंगी तो इसका ग्राफ फिर इस तरीके से जाएगा यह जो line आरही है 보세요 एक ट्रॉड आगे बड़ जाएगी यह line इस तरह से रहएगी लेकिन यह कहीं भी 0 को touch नहीं करेगा ना इधर touch करेगा ना इधर touch करेगा क्यों कि 0 तो इस value होई नहीं सकती ना X की value 0 हो सकती ना FX की value 0 हो सकती और जैसे से आप point plot करोगे अगर आपको याद भी नहीं रहे तो point plot करके बना दो, कि x की value 1 है तो यह 1 आ जाएगा, x की value 2 है तो 1 by 2 आ जाएगा, तो 1 by 2 मतलब 0.5 इस तरह से 2-3 point plot करके आपको idea लग जाएगा कि इसका graph कैसे बनेगा, उसके बाद next पर अगर चलते हैं next function है हमारे पास square root function अब square root function को आप denote करेंगे तो इस तरह से आगया यह fx equals to fx equals to square root of x अब square root function में क्या खासेत होती है यह जो root का sign लगा होता है क्योंकि हम यहाँ पर graph बना रहे हैं कि इसके real functions के graph बना रहे हैं तो आपको जो भी value रखनी है वो real values में रखनी है तो यहाँ पर x की value जब आप domain put करोगे तो x की value क्या हो सब्थी है x की value अगर मैं negative put करना चाहूं तो negative put करना मतलब minus 1 तो minus 1 करने पर क्या होगा root के अंदर आजाएगा minus 1 और यह real number में possible value नहीं है यानि root के अंदर negative value नहीं होनी चाहिए यह हमने जो domain range का जो concept किया था उसके अंदर भी हमने यह समझा था तो यहाँ पर आपको x की value 0 रख सकते हो या 0 से बड़ी कोई भी रख सकते हो यानि domain के अंदर 0 हो सकता है और जो range इसकी जो limit maximum up to infinity हो सकती है आप कोई भी value put कर सकते हो यानि negative numbers नहीं आएंगे बाकि आप कोई भी number इसमें put करो अब जब इसकी range निकालेंगे तो range में भी क्या होगा क्योंकि यह square root function है तो इसकी value negative तो आएगी ही नहीं negative तो इसकी value possible ही नहीं है ठीक है क्योंकि square root function है तो इसमें जो भी आप answer निकलेगा answer भी क्या होगा negative तो possible नहीं है लेकिन 0 तो possible है 0 भी possible है और 0 से लेकर positive value कोई भी आ सकती है तो इसका भी domain और range दोनों एक जैसा बनेगा अगर इसके graph की हम बात करें तो graph इसका कुछ इस तरीके से move करेगा क्योंकि x की value देखो 0 put करोगे तो यहाँ 0 आएगा 1 put करोगे तो यह 1 आएगा अगर यहाँ 2 put करोगे तो 2 का square root होता है 1.41 something तो अगर आप 2 put करोगे तो value थोड़ी से बढ़ेगी मतलब graph आप बनाओगे तो इसका इस तरीके से move करेगा graph तो इस तरीके से बनेगा यह square root function का graph उसके बाद हम चलते हैं फिर next polynomial function पर polynomial function आप काफी time से पढ़ते आ रहे हैं इसको अगर मैं standard form में denote करना चाहूं क्योंकि polynomial में बहुत सारे polynomial आ जाते हैं उसके अंदर जो degree 2 है वो भी polynomial है, degree 1 है, वो भी polynomial है degree 3, 4, 5, 6, 7 तो इसको अगर standard form में denote करना है तो आप इस तरह से दिखा सकते हों a0, a1 into में x a2 into में x square a3 into में x cube इस तरह से करते-करते up to n तक हो सकता है अब इस n की value हमें पता नहीं मतलब degree 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 degree 0 भी हो सकती है जितनी मज़े degree हो सकती है अब इसका जो graph है वो depend करेगा कि आप किस तरह का polynomial ले रहे हो अगर मैं इसका पहले वाली value लेता हूं तो इसका जो graph है वो बनेगा constant function का जो already हम discuss कर जोगे है अगर मैं ये वाली value लेता हूं तो इसका graph बनेगा linear क्योंकि यहाँ पर x की power 1 आ रहे है तो graph जब इसका linear आप बनाओगे तो किस तरीके से बन सकता है तो linear का मतलब होगा है कि बिल्कुल एक straight line आएगी अब वो depend करेगा कि आपको graph क्या function किस तरह का दिया हुआ है लेकिन जो line आएगी ना आपकी बिल्कुल straight आएगी कैसे भी pass करे line बिल्कुल straight आएगी ठीक है ये बनेगा किसका linear का अगर आप quadratic का graph बनाते हो तो quadratic का graph बनेगा quadratic function जैसे माल लो fx equals to x square हो गया तो इसका graph आप बनाओगे तो इसका graph कुछ इस तरीके से बनेगा जैसे parabola बनता है अगर आप cube वाले का graph बनाना चाहोगे fx equals to x cube इसका graph हम बनाएंगे तो इसके graph में गयाएगा इसकी जो value है ये इसका graph इस तरीके से जाएगा positive value होगी तो उपर की तरह बढ़ता जाएगा ठीक है उसके बाद next जो graph है हमारे पास वह है modulus function अब modulus function भी बड़ा मतलब interesting function है कि अदर इसके अंदर आप कोई भी value डालोगे तो वह आपको positive value देगी चाहे आप negative value उसके इंदर डालो चाहे positive value इसके इंदर डालो बड़ा positive function है आपको हमेशा एक positive value देगा इसको आप लेखेंगे minus x and plus x दो function में convert कर दो अब minus x ये कब होगा जब x की value less than 0 होगी क्योंकि यहाँ पर already minus लगा हुआ है और मैं कहरा हूँ कि x की value negative ही है x की value less than 0 है तो इसके अंदर मालो मैं negative 2 put करता हूँ तो minus minus plus 2 आएगा तो answer आपका plus ही आएगा ठीक है और जब आप खाली positive x लिख रहे हो तो इसका मतलब x की value greater than or equals to 0 हो सकती है यानि positive value डालोगे तो positive answer आएगा याएगा negative value डालोगे तो भी positive आएगा क्योंकि negative sign वहाँ पर है तो इसलिए जब भी modulus function को लिखना होँ आपको अलग लग करके तो इस तरीके से आप उसको express करेंगे और जब इसकी domain आएगी domain के अंदर आप कोई भी real number डाल सकते हो आप चाहे negative value डालो चाहे positive value डालो कुछ फरक नहीं पड़ेगा ठीक है लेकिन जब इसकी range निकालोगे तो range इसकी maximum 0 आ सकती है और 0 से लेकर infinity तक कुछ भी आ सकती है क्योंकि answer इसका कभी भी negative नहीं आता है या तो 0 रहेगा या 0 से बड़ी कोई भी positive value जाएगी up to infinity डाग तो ये range होगी अब इसके graphical presentation की बात करें तो graph इसका कैसे बनेगा अगर हम x की value 0 लेते हैं तो यहां पर point आ जाएगा अगर x की value हम 1 लेते हैं तो y की value भी 1 आएगी अगर हम x की value यहां 1 डालते तो fx की value भी 1 आएगी और अगर आप इसकी value x की value minus 1 डालोगे तो भी हमारे पास value plus 1 आएगी तो इसका जो graph है जब positive value डालोगे तो यह इस तरफ जाएगा ऐसे और negative डालोगे तो इस तरफ जाएगा ऐसे x की value आप negative डालोगे लेकिन y की value आपको positive ही मिलेगी तो इसका जो graph है वो इस तरीके से move करता है उसके बाद next function है आपके बास exponential function अब exponential function को exponential function को हम denote करते हैं fx equals to a raise to power x अब इसमें देखो अगर आप x की जगे है मालोगे जिरो पुट करता हूँ a की power अगर मैं 0 पुट करता हूँ तो answer 1 आएगा अगर a की power कोई positive value पुट करते हैं तो यह positive ही रहेगा अगर a की power कोई negative value पुट करते हैं तो इसको मैं इसे लिख सकते हैं 1 अपॉन a की power x तो भी यह positive ही रहेगा यानि हर एक case में इसकी value भी positive आएगी यह कहीं भी negative value attain नहीं करेगा दूसरी चीज इसकी value कहीं भी 0 भी नहीं आएगी आप देख रहे होगी जब 0 पुट किया तो value 1 आगई और जब आपने पुट किया यहां पर positive value तो यही रहेगा और जब आप negative value पुट करोगे तो भी यह 0 के बराबर तो नहीं आएगा यानि यह function कभी भी 0 के बराबर नहीं होता और जितनी आप x की value यहां बढ़ाते जाओगे x की value जिसे से बढ़ाते जाओगे मारलो मैं कहता हूँ कि 10 की हमने base ले लिया 10 यह अगर मैं कहता हूँ 10 की power 1 तो यह 10 हो गया और 10 की power 2 करेंगे तो यह आजाएगा 100 तो आपने देखा भी 10 की power जब 1 थी तो value सिर्फ 10 थी लेकिन जैसे आपने 2 power करी आपने x की value तो एक ही बढ़ाई है लेकिन आपकी जो value है वो fx की बढ़गी एकदम 100 अगर मैं यह आपर एक value x की और बढ़ा दूँ तो fx की value बनेगी 1000 तो इसको बोलते है exponential growth मतलब तेदी से growth आप जो input डाल रहे हो तो कम डाल रहे हो लेकिन जो output आ रहे है वो बहुत जवर्दस्तार है तो इसका जब हम graph बनाएंगे तो इसका graph कुछ इस तरीके से move करेगा यहाँ पर 1 तो आएगा ही आएगा मतलब जब आप x की value 0 put करोगे y की value 1 आएगी ठीक है जब हम इसका graph बनाएंगे फोड़ा सा इसको हम ओर इदर move कर लेते हैं तो जब आपने इसका graph बनाया तो इसका graph यहाँ से पास होगा ठीक है? 0 की तरफ जाएगा लेकिन यह 0 के बराबर नहीं होगा 0 की तरफ tend करेगा लेकिन 0 नहीं होगा इस side इस तरीके से बढ़ता जाएगा exponential growth लेगा आप x की value तो कम कर रहे हो बढ़ा रहे हो लेकिन यह इसकी value बढ़ती जा रही है लेकिन यहाँ पर क्या होगा जब यह वाला graph आप बनाऊगे तो उस case में जो a की value है वो greater than 1 होगी अगर a की value 1 होगी तो answer आपका 1 ही रहना अगर greater than 1 आएगी तो आपके पास यह वाला जो graph है इस तरीके से बनेगा अगर a की value 0 से लेकर less than 1 तक आ जाए क्योंकि negative तो यह होगी नहीं ठीक है value यह negative तो होगी नहीं a की value ग्राफ यहाँ पर a की value हमेशा positive रहेगी तो यह value कितनी हो सकते या तो greater than 1 होगी या 0 से लेकर 1 तक के बीच में होगी तो उस case में जो graph है graph बनेगा ऐसे ही इसी format में बनेगा लेकिन direction उसकी opposite हो जाएगी क्योंकि यहाँ पर a की value 0 से 1 का मतलब है कि 1 से छोटी है और 1 से छोटी है तो आप उसमें जैसे से value बढ़ाओगे तो उसकी value कम होगी ना कि बढ़ेगी तो इस तरीके से यहाँ भी यह 0 को touch नहीं करेगा 0 की तरफ tend करेगा लेकिन 0 पर touch नहीं करना तो यह होगा हमारा exponential function का graph इसका अगर हम domain देखे तो domain में तो आप कोई भी number put कर रहे हो कोई भी number आप put कर रहे हो लेकिन जो range आ रही है हमारी range इसकी 0 से infinity तक आ रही है और 0 की तरफ भी open interval लगाया क्योंकि यह 0 के बराबर नहीं होगी 0 से बड़ी कोई भी value हो लेकिन 0 नहीं होगी अगर इसके next function की बात करें तो वो इसका एक तरह से opposite function होता है logarithmic function log function को हमें पता है कि हम किस तरीके से इसको denote कर दें already हम log वाले chapter में पढ़ चुके log x to the base a अब यहाँ जो base होता है यह 1 के बराबर नहीं होता और जो x होता है यहाँ पर x हमेशा positive number होता है ठीक है x की जो value होगी वो हमेशा positive value होगी अब इसका जब आप graph बनाओगे log function का जब आप graph बनाओगे तो इसका जो graph है जो exponential function है ना उसका लगवर उल्टा बनेगा क्योंकि दोनों reciprocal function भी आप इनको कह सकते हो अब यहाँ पर जब इसका graph की हम बात करेंगे x की value आप x की value आपको पता है कि greater than 0 होगी अगर हम 0 रख देते हैं sorry 1 रखते हैं अगर हम x की value 1 रखते हैं तो 1 रखने पर क्या होगा यहाँ पर आजाएगा log 1 और log 1 की value होती है 0 log 1 की value 0 होने का मतलब है कि इस point से तो graph आपका pass करेगा खरेगा जैसे exponential में यहाँ से pass कर रहा था इसमें यहाँ से pass करेगा और जैसे जैसे आप value को increase करोगे तो यह graph आपका इस तरीके से बढ़ता जाएगा और इसको अगर आप मैं इधर लाओ तो यह इस तरीके से ऐसे decrease करता जाएगा ठीक है थोड़ा सा इस तरीके से इसका graph आएगा इसको मियास से डालेते हैं ज़रा इसको इधर ले आते हैं ठीक है अब यहाँ पर यह वाला जो case बनेगा इसमें अगर आप इसको बढ़ाते हो आगे इस line को अगर आगे बढ़ाते हो तो ऐसे ही जाएगा यह लेकिन 0 की तरफ 0 की तरफ tend गरेगा लेकिन यह 0 कहीं पर भी नहीं होगा इस तरीके से इसका graph बढ़ते रहेगा यहाँ पर भी condition यहीं कि जो एक ही value है वो greater than 1 होगी और अगर एकी value 0 से 1 के बीच में होगी तो उस case में जो graph है इसका वो कैसे आएगा अगर एकी value 0 से 1 तक के बीच में हो तो इसका graph जो है इस तरीके से बनेगा यहाँ भी यह इस point 1 0 से पास करेगा इस तरीके से बढ़ेगा ठीक है तो यह बनेगा आपका log function का graph अब इसका जो domain और range है वो विल्कुल उल्टा हो जाएगा जैसे exponential का क्या range था वो उसका domain बन जाएगा और जो domain थी वो range बन जाएगी तो उसका जो domain है यह बनेगा 0 to infinity क्योंकि आप negative value तो इसमें put करी नहीं सकते x की value उसने बताया कि greater than 0 होती है log function में तो इसका मतलब 0 से बड़ी कोई value put करोगे positive value 0 भी put नहीं कर सकते और जो answer आएगा आपका वो कोई भी real number आ सकता है जो domain आएगी आपकी जो range आएगी वो कोई भी real number आ सकता है positive side जा रहे हैं तो positive value भी आ रही है ठीक है अगर x की value इधर से इधर बढ़ रही है तो यह negative में भी आ गया तो इसका मतलब है कि जो range है उसकी positive negative कोई भी आ सकती है कोई भी real number आ सकता है उसकी बाद जो next function है वो हमारे पास greatest integer function अब greatest integer function को जो हम denote करेंगे तो इसको इस तरीके से denote किया जाता है यह वाली bracket लगाते है बड़ी वाली bracket इसे बोलते है इसको लगाते है अब इसमें मतलब इसकी खास्यत क्या होती है इसका function क्या होता है greatest integer function का इसमें कहता है कि अगर आपके पास कोई number line है यह 0 आगया यह 1 आगया यह 2 आगया इधर से minus 1 आगया तो इस number line पर आप कहीं भी कोई भी point लो मालो मैं suppose यहाँ पर point ले रहा हूँ तो इसकी जो value आएगी मालो यह point है minus 0.5 तो इसकी value जब आप निकालोगे तो इसमें आप यह नहीं देखोगे कि यह इसके close है या इसके close है आप देखोगे कि यह वाला जो point है इसके left में number line में इसके left पे कौन सा number आ रहा है वही हमारा answer है अगर मैं f minus 0.1 भी लूँ 0.1 तो यहाँ पर आएगा ना इसके बिलकुल close तो भी answer इसका minus 1 ही रहेगा अगर मैं f minus 0.9 ले लूँ तो भी इसका answer minus 1 ही रहेगा और अगर minus 1 लेंगे तो तो minus 1 रहे गई बतला जो भी value आप इसमें ले रहेगा इंटीजर है तो वही answer आएगा अगर integer नहीं है तो उससे पहले जो भी integer पड़ेगा वही हमारा answer बनेगा अगर मैं यहाँ पर कोई value लेता हूँ वालो यहाँ पर मैंने value ली f 2.3 तो इसका answer 2 आएगा अगर मैं लेता हूँ f 2.9 तो भी इसका answer 2 ही आएगा तो आप domain देख रहे हो domain आप कुछ भी put कर सकते हो आप decimal में कोई भी number put करो fraction में करो पूरे पूरे number put करो domain पे कुछ फरक नहीं पढ़ रहा domain सारे real number आ रहे हैं लेकिन जो range आप देख रहे हो range शर्फ integers में आ रही है या तो minus में आ रही है integer या plus में आएंगे integer लेकिन आएंगे integer ही integer के अलावा कोई और value नहीं आएगी तो जब हम इसका graph बनाएंगे तो कैसे बनेगा अब जब हमने x की value 0 ली तो यह 0 ही रहेगा अगर x की value हम 0.1 लेते हैं तो भी answer 0 ही रहेगा अगर x की value 0.9 तक आप कुछ भी लोगे तो answer 0 ही होएगा value change कब होगी जब हम 1 पर पहुंचेंगे अभी जो value हमारे पास यह value है यहां से इस तरह से आप line दिखाना चाओ दिखा सकते हो जब आप 1 पर पहुंचोगे तो हमारे x की value आ जाएगी इधर 1 है इधर 1 आगी अब x की value 1 हमने put करने पर हमारे पास answer 1 लेकिन अगर हम 1.1 put करेंगे तो भी तो answer 1 रहेगा 1.2 put करेंगे तो भी answer बन रहेगा यानि 1.9 तक हम जाएंगे 1.9999 तक जाएंगे हम को value identify तो करने सकते तो हम क्या करेंगे हम 2 पर जाएंगे और वहां तक एक line draw करेंगे ऐसे और यहां पर एक circle लगा देंगे उसको blank चोड़ देंगे ठीक है क्योंकि जो 2 पर value 2 नहीं होगी 1 नहीं होगी 2 पर value होगी 2 तो यहां वाला circle लेंगे फिर यह आगे ऐसे बढ़ेगा 3 तक जाएगा ऐसे फिर उसके आगे जाएगा इस तरीके से इसका graph बनेगा और आप negative side आओगे तो अगर हमने value put करी minus 0.1 या 0.5 या 0.5 कुछ भी put करी तो answer आया उसका minus 1 तो इसमें जो graph है आपका वो यहां से शुरू होगा तो इसमें जो graph है आपका minus 1 value मार लो यहां पर है तो यहां से start होगा graph आपका फिर यह इस तरह से चलेगा minus 1 पर आके ऐसे note लगा दोगे फिर यहां से आगे बढ़ेगा इधर circle dark कर दोगे इस तरीके से graph बनेगा इसको step function भी बोलते हैं क्योंकि आप देख रहे हैं यहां पर step की तरह बन रहा है तो इसको step function भी बोलते हैं तो यही सारे function आपको दिए हैं उन सबके graphical presentation हमने discuss कर लिए है आई होप आपको इस समझ में आगे होगे किस तरह से इनके graphical presentation आपको करने हैं तो आज किस वीडियो में इतना ही करते हैं next वी कि अजया कर दो